विवेक ओबरॉय और सल्मान खान के बीच 13 साल पहले जो हुआ वो ना ये दोनों और ना ही मीडिया भूल पाई है उसी बीती बात को विवेक ने खुद हवा दी और बनाया उस इंसिडेंट को अपने फिल्म प्रमोशन का एक तरीका कैसे देखे हमारी इस खास रिपोर्ट में इस बार ट्यूब लाइट के बहाने ही लेकिन विवेक की जुबान पर फिर से आया सल्मान का नाम वेल ये सब हुआ फिल्म बैंक चोड की प्रेस कॉंफरेंस के दौरान जहां फिल्म के प्रमोशन के लिए विवेक और ब्रॉय ने चुना एक अलग ही तरीका बस इसी प्रमोशन के दरीके से विवेक को अपने पुराने दिन याद आ गए जब आज से गरीब 13 साल पहले उन्होंने सल्मान के लिए रखी भी एक प्रेस कॉंफरेंस जिसमें उन्होंने सल्मान के खिलाफ कहा था बहुत कुछ बस तब से लेकर आज सल्मान ने वॉलिवुड में सब को माफ किया लेकिन विवेक को सल्मान ने आज तक माफ नहीं किया जिसका गम उनको आज भी है तब ही तो देखे न विवेक ने सल्मान का नाम तो नहीं लिया लेकिन इशारा उन्हीं की तरफ था बात करें संदान चोर की तो रुटेश और विवेक की जोड़ी एक बात फिर आ रही है आपको इंटेटेन करने इस बार रुटेश बने हैं चोर और विवेक हैं को पिशली बार चोर बन कर विवेक के घर में घुसे रुटेश को इस बार मीडिया ने किया रोस जहां पर कुछ लोगों का रोस तो रुटेश ने अक्सेप्ट कर लिया लेकिन कुछ लोगों को रुटेश ने दिया जवाब, वहीं यहां पीसी शुरू होने से पहले कुछ मस्ती मजाग भी हुआ लेकिन रुटेश यह तो बताईए कि आपने विवेक को क्यों नहीं किया रोस्ट? जी मेरा जवाब यही था चलिए रुटेश यह भी बता दीजे कि विवेक की ऐसी कौन सी बात है जिसके बारे में हम भी नहीं जानते वही रुटेश हमने सुना है कि आप साजिद खान के साथ मिलकर एक बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहे है अभी तक तो विवेक ही सलमान को याद कर रहे थे फिर मीडिया ने विवेक को याद कराना शुरू किया सलमान का नाम जिस पर विवेक को देना ही बड़ा जवाब जाते जाते विवेक ने इस प्रेस कॉंफेंस का एंड भी अपने स्टाइल ने किया on that very entertaining and funny note, I'd like to call this event to an end. Thank you so much to everybody for coming here and taking Arthur Sharif. See you all on 16th June in the theatres. Mumbai says, Tame Arora here, report E24.